हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलो बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा सात की वर्कशीट नंबर बत्तीस, जो कि एक दिसंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है सामाजिक विज्ञान। और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है ईश्वर से अनुराग। चलिए इस वर्कशीट को शुरू करते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा छठी में हमने पढ़ा था कि इतिहास सिर्फ राजा रानियों की कहानियों का अध्ययन ही नहीं, बल्कि इतिहास में आम जन, स्मारकों एवं साहित्य के इतिहास को भी पढ़ते हैं। आज जिस अध्याय को हम पढ़ना शुरू करने वाले हैं वह इतिहास में भक्ति काल के नाम से जाना जाता है। हम यह पता लगाने की कोशिश करेंगे कि इस समय के संतों, लेखकों, नारियों व विभिन्न जाति धर्मों के लोगों का जीवन कैसा था, विभिन्न दर्शन व जीवन पद्धति के विषय में उनका क्या नज़रिया था। यानी इस वर्कशीट के थ्रू हम राजा या रानी के बारे में ना पढ़कर आम जनता, संतों के बारे में, लेखकों के बारे में, इन सभी के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, आपने लोगों को पूजा पाठ करते अथवा भजन, कीर्तन या कव्वाली गाते या चुपचाप ईश्वर के नाम का जाप करते हुए देखा होगा। आपने यह भी गौर किया होगा कि उनमें से कुछ तो इतने भाव विभोर हो जाते हैं कि उनकी आंखों में आंसू भर आते हैं। ईश्वर के प्रति ऐसा प्रेम भाव या गहरी भक्ति उन विभिन्न प्रकार के भक्ति तथा सूफी आंदोलन आंदोलनों की देन है जिनका आठवीं शताब्दी यानी कि मध्यकाल से उद्भव होने लगा था। तो भक्ति काल मेनली आठवीं शताब्दी से शुरू होता है और यहाँ पे हम समझते हैं कि परमेश्वर का क्या विचार था। बड़े-बड़े राज्यों के उदय होने से पहले भिन्न-भिन्न समूहों के लोग अपने-अपने देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। जब लोग नगरों के विकास और व्यापार तथा साम्राज्यों के माध्यम से एक साथ आते गए, तब नए-नए विचार विकसित होने लगे। तो बच्चों, पहले हमारा पूरा देश भारत एक नहीं था, वहाँ पे अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग लोग रहते थे जो आपस में एक दूसरे को नहीं जानते थे और इसलिए उनके सभी के अपने देवी देवताएं और अपना एक तरीका होता था जीवन जीने का। पर जैसे जैसे जीवन विकसित होता गया, ये लोग आपस में पास आते गए, एक दूसरे को जानने लग गए और उनके रहने सहने का तरीका, उनकी मान्यताएं और पूजा पाठ का तरीका भी बदलने लगा।
यह बात व्यापक रूप से स्वीकार की जाने लगी कि सभी जीवधारी अच्छे तथा बुरे कर्म करते हुए जीवन, मरण और पुनर्जीवन के अनंत चक्रों से गुजरते हैं। यह विचार भी गहरे बैठ गया था कि सभी व्यक्ति जन्म के समय भी एक बराबर नहीं होते हैं। यानी कि उस समय ये सारी अवधारणाएँ चलने लग गई थीं कि अगर हम अच्छे कर्म करेंगे तो इस जीवन मरण के चक्र से हमें छुटकारा मिल जाएगा और अगर हम बुरे कर्म करेंगे तो उसका हमें भुगतान करना पड़ेगा। यह मान्यता कि सामाजिक विशेषाधिकार किसी उच्च परिवार अथवा ऊंची जाति में पैदा होने के कारण मिलते हैं, कई पांडित्यपूर्ण ग्रंथों का विषय था। यानी उस समय जो व्यक्तियों को अधिकार दिए जाते थे वो उनकी जन्म के आधार पर थे। अगर कोई व्यक्ति ऊंचे परिवार में जन्मा है तो उसे कुछ अलग प्रकार के अधिकार दिए जाएंगे और एक ऐसा व्यक्ति जो कि ऊंचे कुल में पैदा नहीं हुआ है उसे वो सारे अधिकार नहीं दिए जाते थे। अनेक अनेक लोग ऐसे विचारों के कारण बेचैन थे, इसलिए वे बुद्ध तथा जैनों के उपदेशों की ओर उन्मुख हुए। तो वो लोग जिनके साथ जन्म के आधार पर भेदभाव किया जाता था वो लोग इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते थे। और फिर जब बौद्ध धर्म और जैन धर्म का उदय हुआ और वहाँ पे इस तरह का विभाजन नहीं था, भेदभाव नहीं था, तो बहुत से लोग इन धर्मों की तरफ आकर्षित हुए और इनके अनुसार व्यक्तिगत प्रयासों से सामाजिक अंतरों को दूर किया जा सकता है और पुनर्जन्म के चक्र से छुटकारा पाया जा सकता है। तो इन धर्मों की बातें ही कुछ ऐसी थीं कि लोग इनकी तरफ आकर्षित होते गए। कुछ अन्य लोग परमेश्वर संबंधी इस विचार से आकर्षित हुए कि यदि मनुष्य भक्ति भाव से परमेश्वर की शरण में जाए तो परमेश्वर व्यक्ति को इस बंधन से मुक्त कर सकता है। श्रीमद् भगवद गीता में व्यक्त यह विचार सामान्य सन ईस्वी सन की प्रारंभिक शताब्दियों में लोकप्रिय हो गया था। यानी ये जो हम सारा पढ़ रहे हैं ये बहुत पहले की बात है। ईस्वी सन हम कहें जब ये ईस्वी शुरू हुआ था, पहली शताब्दी के आसपास का दौर है जब ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हुई थीं। विशद धार्मिक अनुष्ठानों के माध्यम से शिव, विष्णु तथा दुर्गा को परम देवी देवताओं के रूप में पूजा जाने लगा। साथ साथ भिन्न भिन्न क्षेत्रों में पूजे जाने वाले देवी और देवताओं को शिव, विष्णु या दुर्गा का रूप माने जाने लगा। तो उस समय जो मुख्य तौर पे जो भगवान माने जाते थे वो शिव, विष्णु और दुर्गा थे और बाकी जो देवी देवताएं थे जिनकी मूर्तियां बनी हुई थीं वो इन्हीं के किसी ना किसी रूप के रूप में पूजे जाने लग गए थे। स्थानीय मिथक तथा किस्से कहानियां पौराणिक कथाओं के अंग बन गए थे। पुराणों में पूजा की जिन पद्धतियों की अनुशंसा की गई थी उन्हें स्थानीय पंथों में भी अपनाया जाने लगा। यानी जो हमारे पास पौराणिक ग्रंथ हैं, कथाएं हैं, उन सबको अब कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा मान्यता मिलने लग लग गई थी। आगे चलकर पुराणों में भी इस बात का उल्लेख किया गया है कि भक्त भले ही किसी भी जाति पाति का हो, वह सच्ची भक्ति से ईश्वर की कृपा प्राप्त कर सकता है। यानी ईश्वर को पाने का अधिकार सिर्फ उच्च वर्ग का नहीं है, हर एक व्यक्ति के पास ये अधिकार है। भक्ति की विचारधारा इतनी अधिक लोकप्रिय हो गई कि बौद्धों और जैन मतावलंबियों ने भी इन विश्वासों को अपनाना शुरू कर दिया था। अब हमें कुछ प्रश्न दे रखे हैं, इनके उत्तर लिखते हैं। पहला प्रश्न है, किन विचारों के कारण लोग बुद्ध तथा जैनों के उपदेशों के प्रति आकर्षित हुए? चलिए इस प्रश्न का उत्तर लिखते हैं हम। तो बच्चों, इस प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे कि बुद्ध व जैन उपदेशों के अनुसार व्यक्तिगत प्रयासों से सामाजिक अंतरों को दूर किया जा सकता है और पुनर्जन्म के चक्र से छुटकारा पाया जा सकता है। यही वो विचार थे जिसके द्वारा इस धर्म के प्रति काफ़ी सारे लोग आकर्षित हुए थे। दूसरा प्रश्न है, श्रीमद् भगवद गीता में व्यक्त परमेश्वर संबंधी किस विचार से लोग आकर्षित हुए? चलिए इसका उत्तर लिख लेते हैं। तो बच्चों, दूसरे प्रश्न का उत्तर आप यहाँ से लिखेंगे, यदि मनुष्य भक्ति भाव से परमेश्वर की शरण में जाए तो परमेश्वर व्यक्ति को इस बंधन से मुक्त कर सकता है। श्रीमद् भगवद गीता में व्यक्त यह विचार सामान्य सन की प्रारंभिक शताब्दियों में लोकप्रिय हो गया था। तो ये है दूसरे प्रश्न का उत्तर। और ये थी आज की हमारी Social Science की वर्कशीट एंड आई होप आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.